जिस देश में 80 करोड़ से ज्यादा लोग 5 किलो अनाज के लिए भी गवर्नमेंट पर आश्रित हो, जिस मुल्क में समझिए मुल्क की आधी से ज्यादा आबादी गरीबी और मुफलिसी में गुजार रही हो, जहां की आबादी, वहां के प्रधानमंत्री की तस्वीरों को Railway Station पर सेल्फी पॉइंट के तरह पेश करने के लिए करोड़ों रुपए उड़ाए जा रहे हैं। आप खुद अंदाजा लगाइए कि जिस मुल्क का रैंक ग्लोबल हंगर इंडेक्स में 125 मुल्कों में 111वां स्थान है, पड़ोसी मुल्कों से भी बदतरीन हालात है, जिस मुल्क को आप समझ लीजिए कि 205 लाख करोड़ रुपया का जो मुल्क कर्जदार है, जिसको लेकर के अभी-अभी monetary, international monetary fund IMF ने चेतावनी दी है कि भारत के जीडीपी, भारत का जितना जीडीपी है, टोटल जीडीपी जो है, उससे ज्यादा भारत का कर्ज हो सक-, हो सकता है आने वाले वक्त में। उस देश में फजूल खर्ची कितना हो रहा है और किस तरह से खास व्यक्ति के चेहरे को लोगों के, कहा जा सकता है कि लोगों के ख्वाबों में भी लाने के लिए तमाम कोशिशें की जा रही है। एक खबर सामने आई है, ये आप तस्वीर देख रहे हैं, नरेंद्र मोदी जी हैं, स्टार्टअप इंडिया इस तरह से लिखा हुआ है और ये मोदी जी की तस्वीर है। इस तरह की कई सारी तस्वीरें, बड़ी सी जो है होर्डिंग और पूरा एकदम सिस्टम लगेगा, एक सेल्फी पॉइंट भारत के कई सारे Railway Station पे लगाए जाएंगे। और उसका काम क्या होगा कि जब लोग जाएंगे सफर करने के लिए, भले उनको ट्रेन में सीट ना मिले, भले अपनी सीट पर उन्हें दो चार और अन्य लोगों को साथ में ले जाना पड़े मजबूरी वश, क्योंकि ट्रेन की संख्याएं कम है, वेटिंग में जाने वाले लोग ज्यादा हैं, लेकिन उन्हें इतना मौका जरूर मिलेगा कि वो Railway Station पर फ्री में, फ्री में प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ सेल्फी ले सकेंगे। और हां, इसके लिए उन्हें कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा। यह बहुत सौभाग्य की बात है, क्योंकि मोदी जी के तरफ से या फिर रेलवे की तरफ से ऐसा कोई अनाउंसमेंट अभी तक नहीं हुआ है कि मोदी जी के साथ सेल्फी लेने के लिए आपको 10 रुपये, 5 रुपये या 11 रुपये पे करने होंगे। तो ये एक बहुत अच्छी बात है। बाकी हम खबर देखते हैं कि इस पर, आ, क्या कुछ खबरें सामने आई है। द हि-, आ, द हिंदू ने खबर छापी है जिसमें आप देख सकते हैं कि रेलवे, आ, जो है वो प्रधानमंत्री के सेल्फी बूथ के लिए काफी पैसा खर्चे का, खर्चा करने वाली है और इसको अपोजिशन ने, अ, जो है एक वेस्ट ऑफ मनी बताया है। While CentralRailway has shared the expenditure incurred on such booth, the northern, southern and western railways have not revealed the numbers.
अच्छा, अभी बस एक जो रेलवे का जोन है उसने इसके बारे में, मतलब समझ लीजिए कि CentralRailway ने ही इसका खर्च बताया है, बाकी ने अभी खर्च नहीं बताया है। तो जिसने बताया है उस पर बात करते हैं और देख सकते हैं कि ये एक खबर सामने आई है और इसे आप तमाम लोगों को जानना चाहिए। सेंटर जो है वो छह दशमलव दो पांच लाख रुपया हर on every permanent three D selfie booth with Prime Minister Narendra Modi image in railway station. मतलब एक थ्री डी बूथ पे जो सेल्फी, आ, सेल्फी बूथ लगाएंगे ये लोग, प्रधानमंत्री मोदी जी का उसमें एक सभ्य सा चेहरा होगा, उनमें मोदी जी होंगे बने हुए और मोदी जी की तस्वीरें होंगी, साथ में कुछ कुछ बातें होंगी, मोदी जी का प्रचार प्रसार होगा। इस पर छह दशमलव दो पांच लाख रुपए खर्च होंगे, ये सिर्फ एक थ्री डी बूथ बनाने पर, सेल्फी बूथ बनाने पर। आगे देखिए कि according to a reply obtained from CentralRailway, CentralRailway ने एक आरटीआई का जवाब देते हुए जो जानकारी दी है कि टेम्पररी सेल्फी बूथ पर एक दशमलव दो पांच लाख, छोटे-छोटे स्टेशन पे जो छोटे-छोटे स्टेशन पे जो लगता है, जिसे हम लोग हटा सकते हैं, रिमूव हो जाएगा, एक टेम्पररी सा जो होगा, उस पे खर्च होगा एक दशमलव दो पांच लाख रुपया। बाकी जो बड़े-बड़े स्टेशन है वहां पर जो थ्री डी में लगेगा, जिसे देखने के बाद हाय मोदी जी कितने प्यारे लग रहे हैं, हाय मोदी जी मुझे आपके साथ तस्वीरें लेनी है, जो ख्याल आएगा लोगों के अंदर, करे मोदी जी आगे हैं, मोदी जी हैं, देखिए इनके साथ तस्वीर ले लेते हैं, आज फोटो, आ, जो है फेसबुक पर पोस्ट करेंगे, क्योंकि भारत में फेसबुक और व्हाट्सएप पे ही तो युवाओं की जिंदगी कट रही है। तो वो लोग जो तस्वीर साझा करेंगे उसके लिए छह दशमलव दो पांच लाख रुपए खर्च किए जा रहे हैं और छोटे-छोटे स्टेशन पे एक दशमलव दो पांच लाख रुपए खर्च किए जा रहे हैं। ये उस देश की कहानी है जहां पर अस्सी करोड़ लोगों को भारत सरकार खुद एक्सेप्ट करती है इस बात को, अब बहुत अच्छे से एक्सेप्ट करती है कि हम पांच किलो अनाज देते हैं। क्यों देते हैं भैया? क्योंकि यहां पर पांच किलो अनाज के लायक लोग नहीं रहते और अस्सी करोड़ लोगों को पांच किलो अनाज देना पड़ता है, इतनी गरीबी है। एक सौ पच्चीस मुल्कों का लिस्ट आया था ग्लोबल हंगर इंडेक्स का, जिसमें भारत का रैंक एक सौ ग्यारह है। अब आप सोच लीजिए कि नीचे से हम लोग जो है टॉप कर रहे हैं, नीचे से हमारा रैंक गालिबन चौदह है। तो ये है हमारा रैंक। और आपको बता दें, एक और रिपोर्ट बता देते हैं आप लोगों को। अभी अभी एम, आ, IMF ने एक रिपोर्ट दिया जिसको बिजनेस स्टैंडर्ड ने अपने आ, आ, अखबार में प्रकाशित किया, अपने पोर्टल पे प्र-, प्रकाशित किया, जिसमें यह बताया गया कि भारत के ऊपर दो सौ पांच लाख करोड़ रुपया कर्ज है। दो सौ पांच लाख करोड़, जीरो लगाते जाइएगा दो सौ पांच लिखने के बाद, तब आपको समझ में आ जाएगा। तो दो सौ पांच लाख करोड़ जो है भारत पे कर्ज है। IMF ने यह भी बात कही है कि आने वाले वक्त में ऐसा हो सकता है कि भारत का जीडीपी जो है उससे ज्यादा भारत का कर्ज हो जाएगा जो भारत ने लोन ले रखा हुआ है IMF से, दुनिया में, अ, जो, अ, पैसा देने वाली जो संगठनें हैं उनसे। तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने ये बातें कही है और उस देश में एक दशमलव दो पांच लाख रुपए, छह दशमलव दो पांच लाख रुपए सिर्फ और सिर्फ सेल्फी पॉइंट बनाने पर खर्च किए जाएंगे। In reply to a, a query filed under the RTI by a retired railway official Ajay Bose, CentralRailway Deputy General Manager Abhay Mishra has said that it had installed or erected Mr. Modi's 3D selfie booths across 50 railway stations in 5 divisions, Mumbai, Bhus-, Bhusawal, Nagpur, Pune and Solapur. 50 railway station in 5 division, 50 railway station पे लगाए जाएंगे। और आपको बता दें कि, आ, ये थ्री डी सेल्फी बूथ इसे कहा जाएगा और इसमें जो एक अच्छी चीज है और वो दिखाता हूं कि 30 category station including Chhatrapati Shivaji Terminus, Kalyan, Nagpur, Betul will have temporary installation, while 20 category C station such as Karjat, Kasara, Latur, Kop-, uh, Kopargaon have permanent installation. तो यहां पर जो है ये 20 पे थ्री डी लगेंगे और 30 पे जो है वो आपको टेम्पररी लगेगा। तो आप खुद अंदाजा लगाइए, इसको आराम से एक मरतबा कैलकुलेटर लीजिएगा, 20 को 6.25 लाख से गुना कर दीजिएगा, 30 को 1.25 लाख से गुना कर दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद जो पैसा आएगा वो कहाँ का है, सिर्फ और सिर्फ अभी CentralRailway की बात हो रही है। और देखते हैं, आगे चलते हैं। उसके बाद देखिए, the RTI reply further states that the Central Bureau of, of Communications functioning under the Ministry of Information and Broadcasting have approved L one rates for three D selfie photo booth at R S one point one point two five lakh और, uh, जो परमानेंट है उसका छह दशमलव दो पांच लाख, जिसके बारे में हमने आपको पहले ही बता दिया है। आगे देखते हैं, the rate is exclusive of taxes, the RTI reply. तो आरटीआई में जो ये रिप्लाई सामने आया है। आगे देखते हैं, this takes the total expenditure to 1.62 crore on temporary permanent photo, photo booths in the CentralRailway. Of this up to 1.25 crore is for permanent photo booth and 37.5 lakh for setting up temporary ones. तो मतलब लगभग 1.5 करोड़ रुपए खर्चे जो हैं वो किस पे किए जाएंगे, मोदी जी की सेल्फी पर। आगे देखते हैं, Northern Railway in reply, uh, to another RTI query has said that the PM selfie photo booths will be installed at 100 different point. अभी वो तो ऊपर 85 था, across railway station with some stations having more than one booth. और कुछ स्टेशन तो ऐसे होंगे जिसमें एक ही नहीं और भी कई सारे बूथ होंगे, एक स्टेशन पे कई सारे बूथ, जिसमें आपको अंबाला है, न्यू दिल्ली है, अमृतसर है, देहरादून है, अयोध्या है, चंडीगढ़ है, यहां पर तो तीन-तीन बूथ है। मतलब तीन-तीन बूथ पर अगर थ्री डी लगाया जाएगा तो मान के चलिए कि बीस-बीस लाख रुपए पर स्टेशन पे खर्च होंगे। ठीक है भैया, बहुत अच्छे।
Well, the Chief Public Relations Officer of the Northern Railway has said that the contract work has been allo- allotted equally among eight impaneled agencies with Northern Railway. The officials have refused to divulge the name of the agencies to which the work has been uh, contracted or और the total expenditure. तो अभी टोटल एक्सपेंडिचर के बारे में जानकारी नहीं दी गई है, किस एजेंसी के द्वारा काम करवाया जाएगा ये भी अभी नहीं बताया गया, ये नॉर्थ रेलवे की बातें हैं। आगे देखिए, Southern Railway Division reply to the RTI query stating that the PM 3D selfie photo will be set up in eleven station. तो इधर ग्यारह स्टेशन है और भी समझिए देश के अलग अलग CentralRailway को छोड़ करके, जो CentralRailway है उसको छोड़ करके बाकियों ने अभी तक सारा डेटा नहीं बताया कि कितना पैसा खर्च होगा। इस पूरे मामले पर विपक्ष ने जो है वो बयान जारी किया है। उनका कहना है अपोजिशन लीडर जो हमारे मल्लिकार्जुन खड़गे जी हैं, अपोजिशन के लीडर हैं, आप जानते हैं, Shashi Tharoor of the Congress and Priyanka Chaturvedi of the Shiv Sena took to X मतलब Twitter to criticise the centre expenditure on the PM's selfie booth. Not a single day goes without someone sharing their ghastly experience while traveling in trains. People are paying more for services, even though uh, services are going down to the drain, spending crore over selfie points and better facilities. Shame on CentralRailway. Mister miss Chaturvedi said. तो ये अब विपक्ष वालों का ये कहना है कि ट्रेन में लोग जो हैं सही तरीके से सफर नहीं कर पा रहे हैं, लोगों को बड़ी परेशानी हो रही है, लोगों को काफी दिक्कतें हो रही है, ये बातें कही जा रही है। लेकिन लोगों को तो दिक्कत हो नहीं रही है, लोगों को तो मोदी जी के सेल्फी पॉइंट पर तस्वीरें खिंचवानी है। तो अपोजिशन के लोग हैं, मोदी जी के विरोधी हैं, तो इसलिए विरोध कर रहे हैं। बाकी इसमें विरोध करने की कोई बात नहीं है, मोदी जी की तस्वीर है, लोग फोटो लेंगे, कम से कम लोगों के अंदर जो है ये भावनाएं तो आएंगी कि चलो ठीक है, मैं प्रधानमंत्री के साथ फोटो खिंचवाया हूं, कल को मैं भी प्रधानमंत्री बन सकता हूं। और देखिए मिस्टर खड़गे साहब लिखते हैं कि absolutely brazen waste of taxpayers money by installing Modi 3D selfie points at railway station. Modi government has not provided provided drought and flood relief to states. MNREGA funds for opposition rule states are also pending, but it has the audacity to generously splurge public money on this on the cheap election stunt. Uh, Kharge ji का कहना है कि ये सब कुछ जो है वो एक इलेक्शन का स्टंट है, चुनावी स्टंट है, और मनरेगा का पैसा नहीं दिया जा रहा है तो अलग-अलग जो फ्लड आए हैं उसका पैसा नहीं दिया जा रहा है, और तरह-तरह की बातें उन्होंने की है। अरे इन सब बातों का कोई मतलब नहीं है, मोदी जी की तस्वीर लग रही है, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। तो आप तमाम लोग चिंता मत कीजिए, कुछ दिनों में आप लोगों के Railway Station पर भी प्रधानमंत्री जी की ऐसी तस्वीरें होंगी, एक बहुत खूबसूरत सा, या तो थ्री डी अगर आप अच्छे शहर में होंगे, या अगर छोटे मोटे शहर में होंगे तो टेम्पररी आपको Railway Station पर जो है प्रधानमंत्री मोदी जी की एक बहुत खूबसूरत सी तस्वीर लगेगी, जिसके नीचे कुछ नारे होंगे, कुछ बातें होंगी, और उन बातों की सच्चाई से क्या कुछ लेना देना होगा उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। आप तमाम लोग अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। तब तक के लिए दीजिए इजाजत, फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, किसी नई पेशकश के साथ। मोदी जी की तस्वीर के साथ अपनी तस्वीर कमेंट सेक्शन में डालना बिल्कुल मत भूलिएगा जब Railway Station से गुजरिएगा।